नमस्कार, मैं doctor Namita Verma, academic consultant, Uttarakhand Open University, Department of Economics. हमारा आज का विषय है राष्ट्रीय आय। किसी भी देश में एक निश्चित अवधि में कुल उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को ही राष्ट्रीय आय कहा जाता है। आज हम इसी विषय में विस्तृत रूप में चर्चा करेंगे। राष्ट्रीय आय अथवा राष्ट्रीय लाभांश किसी देश की आर्थिक स्थिति का सबसे महत्वपूर्ण सूचक है। अर्थव्यवस्था में होने वाले परिवर्तनों को इसी के द्वारा मापा जाता है। इसके द्वारा राष्ट्र के आर्थिक कल्याण, उसके विकास के स्तर तथा विकास की संभावनाओं का बहुत कुछ अनुमान प्राप्त हो सकता है। राष्ट्रीय आय अथवा राष्ट्रीय लाभांश से अभिप्राय साधारणतः किसी देश में एक वर्ष में उत्पन्न होने वाली वस्तुओं तथा सेवाओं की विशुद्ध मात्रा से होता है। दोहरी गिनती से बचने के लिए केवल अंतिम वस्तुओं का मूल्य ही आंका जाता है। विदेशों से प्राप्त होने वाली विशुद्ध आय भी इसमें जोड़ी जाती है। मार्शल के अनुसार देश का श्रम और पूंजी उसके प्राकृतिक साधनों पर क्रियाशील होकर प्रतिवर्ष भौतिक तथा अभौतिक वस्तुओं के शुद्ध योग का, जिसमें सभी प्रकार की सेवाएँ सम्मिलित होती हैं, उत्पादन करते हैं। यही देश की वास्तविक शुद्ध आय, आगम या राष्ट्रीय लाभांश होता है। मार्शल द्वारा उत्पादन के शुद्ध योग पर बल दिया गया, क्योंकि उन्होंने उत्पादन क्रिया में लगे हुए यंत्रों अथवा अन्य पूंजीगत पदार्थों की घिसावट अथवा डेप्रिसिएशन को कुल उत्पादन के योग में से घटा देना आवश्यक समझा था। उनका विचार था कि कच्चे माल तथा अर्धनिर्मित वस्तुओं के प्रयोग पर किए गए व्यय को भी कुल उत्पादन में से घटा दिया जाए। विदेशी विनियोगों से प्राप्त हुई शुद्ध आय इसमें जोड़ दी जाए। इसमें कोई संदेह नहीं है कि मार्शल की परिभाषा सैद्धांतिक दृष्टिकोण से संतोषजनक है, क्योंकि इसे शुद्ध वैज्ञानिक आधार देने का प्रयत्न किया गया है। यह सरल और स्पष्ट है और सहज ही इसका खंडन नहीं किया जा सकता, किंतु व्यवहारिक दृष्टिकोण से इसका मूल्यांकन करने पर कई कठिनाइयाँ हमारे सामने आती हैं, जिसमें से पहली है सही गणना में कठिनाई। एक वर्ष में विभिन्न प्रकार की असंख्य वस्तुओं तथा सेवाओं का उत्पादन किया जाता है और प्रत्येक की विभिन्न किस्में होती हैं। व्यावहारिक रूप में संपूर्ण उत्पादन की गणना कर लेना कोई सहज कार्य नहीं है।
दूसरी, विनिमय में न आने वाली वस्तुओं तथा सेवाओं की समस्या। कुछ ऐसी वस्तुएँ तथा सेवाएँ भी होती हैं जो विनिमय के लिए बाज़ार में आती ही नहीं और उनका सीधा उपभोग हो जाता है। जो वस्तु बाज़ार में बिकने के लिए आएगी ही नहीं, उसका मूल्यांकन करना एक अत्यंत कठिन समस्या है। तीसरी समस्या है दोहरी गणना की संभावनाएँ। हालाँकि मार्शल ने राष्ट्रीय आय की सही गणना करने के उद्देश्य से उत्पादन के शुद्ध योग पर काफ़ी बल दिया था, परंतु इससे गणना करने में दोहरे योग यानी डबल काउंटिंग की संभावना समाप्त नहीं होती है। वास्तव में कच्चे माल अथवा अर्धनिर्मित वस्तुओं के संबंध में तो दोहरी गणना की संभावना बहुत ही अधिक रहती है। प्रोफेसर पिगू के शब्दों में, राष्ट्रीय लाभांश समाज की वस्तुगत या भौतिक आय का, जिसमें विदेशों से प्राप्त आय भी सम्मिलित की जाती है, वह अंश है जिसकी माप मुद्रा में हो सकती है। प्रोफेसर पिगू ने यह स्पष्ट किया है कि राष्ट्रीय आय में केवल उन्हीं वस्तुओं एवं सेवाओं को सम्मिलित करना चाहिए जिनका वास्तव में मुद्रा के बदले में विक्रय होता है। इस प्रकार प्रोफेसर पिगू की विचारधारा के अनुसार किसी देश की राष्ट्रीय आय में विदेशों से प्राप्त आय तथा मुद्रा के मापदंड द्वारा मापी जा सकने वाली आय सम्मिलित की जा सकती है। इनमें से उन वस्तुओं तथा भौतिक सेवाओं को निकाल देना होगा जिन्हें पहले गिना जा चुका है, ताकि उनकी गणना दोबारा ना हो। प्रोफेसर पिगू ने मुद्रा के मापदंड के प्रयोग द्वारा राष्ट्रीय आय की विचारधारा को अधिक निश्चित, व्यवहारिक तथा उपयुक्त बनाने का प्रयत्न किया है, परंतु पिगू की विचारधारा सैद्धांतिक आधार पर दोषपूर्ण है। इसकी प्रमुख आलोचनाएँ निम्न हैं। पहली, वस्तुओं तथा सेवाओं में एक कृत्रिम भेद। मुद्रा में मापी जाने या ना मापी जाने वाली वस्तुओं तथा सेवाओं में कोई वास्तविक अंतर न होकर केवल कृत्रिम भेद है। स्वयं पीगू के शब्दों में क्रय की जाने वाली वस्तुओं और क्रय ना की जाने वाली वस्तुओं में परस्पर कोई आधारभूत अंतर नहीं होता और प्रायः क्रय ना की जाने वाली सेवा क्रयशील सेवा से परिवर्तित हो सकती है और इसकी विपरीत दशा भी संभव है। दूसरा, राष्ट्रीय आय में अनिश्चितता। प्रोफेसर पिगू की राष्ट्रीय आय की गणना से संबंधित विचारधारा अनेक असंगतियों को जन्म देती है और राष्ट्रीय आय के क्षेत्रों को कुछ अनिश्चित सा बना देती है। कृषि से प्राप्त आय उत्पादन के आधार पर नहीं, बल्कि बिक्री के आधार पर आकी जाएगी। स्त्रियों द्वारा मजदूरी के उपलक्ष्य में किया गया कार्य राष्ट्रीय आय में सम्मिलित होगा, परंतु माँ अथवा पत्नी के रूप में किए गए कार्यों की गणना नहीं की जाएगी।
अवैतनिक कर्मचारी, राजनीतिक कार्यकर्ताओं, वैज्ञानिक शोधकर्ताओं आदि के कार्यों को भी राष्ट्रीय आय में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। तीसरा है संकुचित क्षेत्र। प्रोफेसर पिगू की विचारधारा के अनुसार न केवल अनेक प्रकार की वस्तुएँ तथा सेवाएँ ही राष्ट्रीय आय की गणना में सम्मिलित नहीं हो पाती हैं, बल्कि मुद्रा रहित अर्थव्यवस्था में तो इस विचारधारा का कोई महत्व ही नहीं रहता। विशेष रूप से अर्धविकसित देशों में जहाँ वस्तुओं तथा सेवाओं के बहुत सारे भुगतान मुद्रा के माध्यम से नहीं चुकाए जाते हैं। इरविंग फिशर ने मार्शल तथा पिगू से बिल्कुल भिन्न आधार पर राष्ट्रीय आय की परिभाषा दी है। उनके अनुसार राष्ट्रीय लाभांश अथवा आय के अंतर्गत केवल उन सेवाओं को सम्मिलित किया जाता है जो अंतिम उपभोक्ताओं को अपने भौतिक अथवा मानवीय वातावरण से प्राप्त होती है। एक पियानो या एक लबादा जो मेरे लिए इस वर्ष बनाया गया है, इस वर्ष की आय का भाग नहीं है, बल्कि पूंजी में एक वृद्धि है। केवल उतनी ही सेवा जो इन वस्तुओं द्वारा मुझे इस वर्ष प्रदान की जाएगी, आय होगी। स्पष्ट है कि प्रोफेसर फिशर के अनुसार राष्ट्रीय आय किसी देश के वार्षिक उत्पादन से नहीं, बल्कि राष्ट्रीय उपभोग की मात्रा से निश्चित होती है। यदि किसी वर्ष में 2000 रुपए के मूल्य का एक पियानो तैयार किया जाता है तो मार्शल तथा पिगू के अनुसार 2000 रुपए की राशि को उसी वर्ष की राष्ट्रीय आय में सम्मिलित किया जाएगा। परंतु फिशर के अनुसार उस वर्ष में पियानो के उपभोग के मूल्य को ही सम्मिलित किया जाना चाहिए, न कि संपूर्ण 2000 रुपए के मूल्य को। देखने में प्रोफेसर फिशर द्वारा दी गई परिभाषा अधिक तर्कपूर्ण तथा सही प्रतीत होती है, परंतु व्यवहारिक दृष्टिकोण से यह परिभाषा भी त्रुटियों से रहित नहीं है। पहली है असुविधाजनक। उत्पादकों की अपेक्षा उपभोक्ताओं की संख्या बहुत अधिक होती है और वे दूर दूर तक फैले होते हैं, जिनके द्वारा किए गए उपभोग की माप करना उत्पादन की माप की अपेक्षा अधिक कठिन कार्य है। दूसरा, अव्यवहारिक। अधिकतर टिकाऊ वस्तुओं के जीवन का उचित अनुमान लगाना एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि किसी वस्तु का जीवन उसके प्रयोग करने के तरीके तथा बढ़ती गई सावधानी पर भी निर्भर करता है। तीसरा है दोहरी गणना। दोहरी गणना की संभावना इस परिभाषा में भी व्याप्त है। अतः यदि उपभोग के अनुमान लगा भी दिए जाएँ तो यह आवश्यक नहीं कि हमारे निष्कर्ष पूर्णतः सत्य हों। प्रोफेसर साइमन कुजनेट्स ने फिशर की परिभाषा से मिलते जुलते विचार व्यक्त किए हैं। उनके अनुसार राष्ट्रीय आय वस्तुओं व सेवाओं की वह विशुद्ध उत्पत्ति है जो एक वर्ष की अवधि में देश की उत्पादन प्रणाली में अंतिम उपभोक्ताओं के हाथों तक पहुँचती है।
अथवा देश की पूंजीगत वस्तुओं के स्टॉक में विशुद्ध रूप में वृद्धि करती है। भारत में राष्ट्रीय आय समिति ने सन उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित अपनी रिपोर्ट में कहा था कि राष्ट्रीय आय के अनुमान से बिना दोहरी गणना के एक दी हुई अवधि में उत्पन्न की जाने वाली वस्तुओं व सेवाओं की माप की जाती है। राष्ट्रीय आय संबंधी विभिन्न दृष्टिकोणों के विश्लेषण से यह स्पष्ट है कि राष्ट्रीय आय के अंतर्गत देश में उत्पन्न सभी वस्तुओं तथा सेवाओं के शुद्ध मूल्य को सम्मिलित किया जाता है। शुद्ध मूल्य की गणना के लिए कुल मूल्य में से डेप्रिसिएशन घटा दिया जाता है और यह ध्यान रखा जाता है कि कोई गणना दोबारा न हो। आइए अब हम राष्ट्रीय आय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करते हैं। पहला है कुल राष्ट्रीय उत्पादन, यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या जीएनपी। किसी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज के मूल्यों के जोड़ को कुल राष्ट्रीय उत्पादन कहते हैं। कुल राष्ट्रीय उत्पादन से संबंधित निम्नलिखित तीन बातें महत्वपूर्ण हैं। पहला, कुल राष्ट्रीय उत्पादन में वर्ष भर में उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्य को मुद्रा के रूप में व्यक्त किया जाता है। मौद्रिक मूल्य के आधार पर ही विभिन्न वर्षों में उत्पादन की मात्रा में तुलना की जाती है। दूसरा, इसमें केवल अंतिम वस्तुओं तथा अंतिम सेवाओं के मूल्यों को ही सम्मिलित किया जाता है। इंटरमीडिएट गुड्स और सर्विसेज अर्थात अन्य वस्तुओं तथा सेवाओं के निर्माण में प्रयुक्त होने वाली ऐसी वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्य को इसमें नहीं जोड़ा जाता है। इससे दोहरी गणना से बचा जा सकता है। तीसरा, कुल राष्ट्रीय उत्पादन में अनप्रोडक्टिव ट्रांजैक्शंस को सम्मिलित नहीं किया जाता है। वित्तीय सौदे, पुरानी वस्तुओं के क्रय विक्रय के सौदे या ट्रांसफर पेमेंट्स आदि कुल राष्ट्रीय उत्पादन में नहीं जोड़े जाते हैं। अब बात करते हैं शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, नेट नेशनल प्रोडक्ट और एनएनपी की। कुल राष्ट्रीय उत्पादन में से पूंजीगत वस्तुओं अर्थात मशीनों आदि की घिसाई पिटाई के कारण हुए डेप्रिसिएशन को घटा देने से जो शेष बचता है उसे शुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन कहते हैं, क्योंकि इसकी गणना बाजार भावों से की जा सकती है। इसे बाजार मूल्यों पर राष्ट्रीय आय यानी कि national income at market prices भी कहा जा सकता है, यानी NNP is equal to GNP minus depreciation. साधन लागत पर राष्ट्रीय आय, national income at factor cost.
शुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन में से परोक्ष करों की राशि को निकाल दिया जाता है तथा कुल वस्तुओं तथा सेवाओं के उत्पादन पर सरकार द्वारा दिए गए उपदान यानी सब्सिडी की राशि को जोड़ दिया जाता है। अगर हम इसको ब्रीफ करें तो national income at factor cost is equal to NNP या national income at market prices minus indirect taxes plus subsidies. अब बात करते हैं पर्सनल इनकम की। एक वर्ष की अवधि में उत्पत्ति के साधनों द्वारा कमाई गई आय में से कई प्रकार की कटौतियों के पश्चात देश में अथवा परिवारों को जितनी आय वास्तव में प्राप्त होती है, उसे पर्सनल इनकम कहते हैं। Personal income is equal to national income minus social security contributions plus transfer payments. उदाहरण के लिए सरकार को दिए गए अंशदान अथवा वेतन भोगियों से प्रोविडेंट फंड आदि के रूप में की गई कटौतियाँ राष्ट्रीय आय में से घटा दी जाती हैं। सरकार द्वारा दिए गए विभिन्न प्रकार के अलाउंसेस जो किसी उत्पादन कार्य के बदले में नहीं दिए जाते, ट्रांसफ़र पेमेंट्स कहलाए जाते हैं। अंत में बात करते हैं डिस्पोजेबल इनकम यानी उपभोग्य आय की। व्यक्तियों तथा परिवारों को उपलब्ध वैयक्तिक आय में सरकार द्वारा लगाए गए पर्सनल टैक्सेस को निकाल देने के पश्चात जो शेष आय बचती है, उसे डिस्पोजेबल इनकम कहते हैं, क्योंकि यह आय उपभोग पर व्यय की जा सकती है। अतः disposable income is equal to personal income minus personal taxes. परंतु व्यवहार में इस प्रकार की आय पूर्णतः उपभोग पर ही व्यय नहीं की जाती है, बल्कि इसका एक भाग लोग बचत के रूप में अपने पास रखते हैं। इसलिए disposable income is equal to consumption plus savings. धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आज के इस लेक्चर के बाद आप राष्ट्रीय आय को अच्छे से समझ पाए होंगे और इसी के अगले भाग में हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे राष्ट्रीय आय के मापन की विधियाँ व उसके महत्व के बारे में। धन्यवाद।